Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का हम वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जो रेशम कीट का मैंने फर्स्ट पार्ट आप लोगों को बताया हुआ था और मैंने बताया हुआ था इसका सेकंड पार्ट भी आप लोगों के लिए जल्दी लेकर आएंगे। तो ये वीडियो का आप लोगों का सेकेंड पार्ट है। तो इसमें आज हम बात करेंगे कि कोकूनों से रेशम जो होती है, जो कोकून होते हैं मतलब जो जीव जो पाले गए थे उनसे हम लोग रेशम कैसे प्राप्त करते हैं, उसमें कौन कौन सी क्रियाएँ होती हैं, उन क्रियाओं के बारे में इसमें हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में देखते हैं सबसे पहले दिया गया है ग्रेनेज प्रबंध। ग्रेनेज प्रबंध क्या होता है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये जो होता है इसमें बताया गया है कि अच्छी जाति के रेशम कीटों का प्रबंध करना या रेशम कीट पालने वालों को अच्छी जाति के बीज देना ग्रेनेज प्रबंध कहलाता है। ये ग्रेनेज मैनेजमेंट क्या होता है, अच्छी जाति के रेशम कीटों का प्रबंध करना क्या कहलाता है, ग्रेनेज प्रबंध कहलाता है। या इसे अच्छे रेशम कीट पालने वालों को अच्छी जाति के बीज देना ग्रेनेज प्रबंध कहलाता है, ठीक है। इसमें बात करने वाले हैं कोकूनों से रेशम प्राप्त करने की जो विधि होती है वो उसमें कौन कौन सी क्रियाएं हम लोगों को करनी पड़ती हैं। तो नंबर एक पर आती है आपकी स्टफलिंग। स्टफलिंग क्या होती है इसके बारे में देख लेते हैं। स्टफलिंग के बारे में चर्चा करेंगे तो व्यापारिक उद्देश्य के लिए रेशम कीट प्राप्त रेशम प्राप्त करने के लिए कोकूनों को गर्म जल में डालकर या एक गर्म बंद चूल्हे में रखकर उसके अंदर के प्यूपों को मार दिया जाता है। कोकूनों को मारने की क्रिया ही स्टफलिंग कहलाती है। जो कोकून होते हैं इनमें क्या किया जाता है, रेशम को प्राप्त करने के लिए कोकूनों को गर्म जल में डालकर या फिर बंद चूल्हे में रखकर इनको अंदर के प्यूपों को जो होते प्यूपा जो होते हैं उनको मार दिया जाता है तथा कोकूनों को मारने की जो ये क्रिया होती है इसे क्या कहते हैं, स्टफलिंग कहा जाता है। नंबर दो पर बात आती है रीलिंग एंड स्पिनिंग। नंबर दो पर बात आती है रीलिंग एंड स्पिनिंग। ये क्या होती है, कोकूनों से रेशम उधेड़ने की क्रिया को रीलिंग कहते हैं। कोकूनों से रेशम उधेड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं, रीलिंग कहते हैं। इसमें बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट क्या दिया है, लगभग पच्चीस हज़ार कोकूनों से लगभग चार सौ चौवन ग्राम रेशम प्राप्त होता है। अब आप लोग समझ सकते हैं लगभग जो पच्चीस पच्चीस हज़ार कोकून होते हैं उनसे कितना लगभग चार सौ चौवन ग्राम रेशम ही प्राप्त हो पाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करते हैं कि चार या पांच कोकूनों के धागों को मिलाकर एक विशेष प्रकार की लकड़ी के छिद्र आइलेट या गाइड में से गुजरते हैं, इसे कच्चा या रील्ड रेशम कहा जाता है। चार पांच कोकूनों के धागों को मिलाकर एक विशेष प्रकार की लकड़ी के छिद्र आइलेट या गाइड में से गुजरते हैं, इसे कच्चा या रील्ड रेशम कहते हैं, ठीक है। आगे हम लोग बात करने वाले हैं, अगला जो पॉइंट दिया गया है इसमें बताया गया है कि कई धागों को ऐंठ कर कई धागों को ऐड कर रेशम के पक्के धागे बना देते हैं जिन्हें फाइबर रेशम कहते हैं। फाइबर रेशम क्या होता है, कई धागों कई जो कच्चे धागे होते हैं उनको ऐंठ कर पक्का बना दिया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे हम लोग कच्चे रेशम को, कच्चे रेशम से फाइबर रेशम की जो बनाने की जो क्रिया होती है इसे क्या कहते हैं, इसे स्पिनिंग कहा जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट है क्षतिग्रस्त कोकून और व्यर्थ बचे हुए धागों को भी काट व बुनकर धागा बना दिया जाता है, यह स्पन रेशम कहलाता है।
यह स्पन रेशम कहलाता है, ठीक है। अब आप लोगों को बताते हैं कि रेशम के उपयोग जो होते हैं वो कहाँ कहाँ होते हैं, किस प्रकार से इसका उपयोग किया जाता है। तो रेशम से वस्त्रों के अतिरिक्त हवाई छतरियाँ, डोरियाँ, आटा मिलों की छतरियाँ, कारों के टायर, दस्ताने, मोजे इत्यादि बनाए जाते हैं। ये सब चीज़ें क्या होती हैं, रेशम के उपयोग में आती हैं। रेशम से इनका उपयोग किया जाता है रेशम में। आगे बात करते हैं कि टसर रेशम कीट, यहाँ पर बताया गया टसर रेशम कीट के प्यूपा से निकाला गया तेल औषधियों में प्रयोग किया जाता है। जो टसर रेशम कीट होता है उससे निकाला गया जो तेल होता है वो औषधि में, बहुत सारी दवाओं में काम किया जाता है, ठीक है। अब भारत में जो रेशम उद्योग है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं किस प्रकार का पाया जाता है। तो भारत में रेशम कीट पालने एवं रेशमी वस्त्र बनाने का धंधा लगभग एक हज़ार वर्ष पुराना है, लेकिन यह अधिकतर कुटीर उद्योग के रूप में रहा है। आधुनिकीकरण के अभाव एवं कृत्रिम रेशम के कारण यह उद्योग पनप नहीं सका, क्योंकि नकली रेशम से निर्मित वस्त्र असली रेशम की अपेक्षा अधिक आकर्षक, टिकाऊ एवं सस्ते होते हैं, ठीक है। अब इसमें बात की गई है कि भारत में भारत में सर्वप्रथम लेफ्रॉय, जो कि मैंने अभी बताया हुआ था पिछले पार्ट में आप लोगों को, लेफ्रॉय ने 1904-1905 में सबसे पहले पूसा इंस्टीट्यूट में इसकी रेशम कीट की शुरुआत तथा sericulture के प्रारंभ किया हुआ था, ठीक है। भारत में ये बात आप लोगों को याद रखनी है। अब इसमें समस्याएं जो आती हैं भारत में रेशम पालन में वो कौन-कौन सी आती हैं, तो आजकल भारत में silk उद्योग को उत्पादन, मार्केटिंग तथा अर्थव्यवस्था संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है तथा अन्य silk उत्पादक देशों की तुलना में भारत में प्रति हेक्टेयर प्रति हेक्टेयर उपज तथा कच्ची silk की गुणवत्ता कम है। इन समस्याओं के निवारण के प्रति केंद्रीय silk अन्वेषण संस्थान मैसूर कार्यरत है। अब जो केंद्रीय silk अन्वेषण संस्थान है वो कहाँ पर है, मैसूर में आप लोगों का है, ठीक है। ये बात भी आप लोगों को हाईलाइट रखनी है। बात करते हैं कि भारत में रेशम कीट उद्योग के विकास की बहुत अधिक संभावनाएं हैं। इसके लिए केंद्र एवं राज्य की सरकारों द्वारा अधिक आर्थिक सहयोग एवं संरक्षण की आवश्यकता है। अब इसमें क्या होता है, रेशम कीट उद्योग में आप लोगों को सरकार बहुत ज़्यादा कोई सहयोग या संरक्षण नहीं देती है। तो इसमें क्या करना चाहिए, सरकार को केंद्र एवं राज्य सरकारों को इसके प्रति संरक्षण और सहयोग बहुत ही ज़्यादा प्रदान करना चाहिए, जिससे कि इस उद्योग को आगे बढ़ाने में आर्थिक सहायता मिल सके, तो लोग इसे कर सकें, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिए। इसी प्रकार के आप लोगों को अन्य जो कीट हैं लाभदायक उसके भी वीडियो आप लोगों को लगातार चैनल पर मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।